तो सबसे पहले मैं आप सभी का वाइफाइश्ट्री 2.0 पर स्वागत करता हूं और उससे पहले I'm sorry to all of you की class आप लोगों की live नहीं हो पा रही है बिटा तो मुझे आप लोगों से ज्यादा समस्य आये पता है मुझे आप लोगों से ज्यादा मतलब problem है कि class live नहीं हो पा रही तो I'm so sorry guys ठीक है यह दिकत एक दो दिन की है मैं आप सभी को बता दू मैं थोड़ा सा इस्टक हूँ कहीं पर ठीक है तो चीजें एक दो दिन में सही हो जाएंगी फिर आपकी class स्टार्ट हो जाएगे regular basis पर ठीक है बच्चा तो let's start today आज हम लोग profit and loss के आगे बढ़ते यह कौन है आपके last classes के winners है उत्तम पांडे homework questions का answer 25% loss सुजीत का answer 25% loss शिवम का answer 25% loss बाजपेई जी है 2029 यह शायद अपना number देने की कोशिक कर रहा होंगे किसी को ठीक है तो इनका number बिटा कितना है 25% loss यानि कि 25% loss ठीक है तो let's start बिटा हम लोग स्टार्ट करते हैं session अपना ठीक है start करते हम लोग बिटा अपना session देखे profit and loss का यह के हमारा next part है ठीक है next part है यह हमारा profit and loss का तो आज के जो question होंगे वो basically कहां पर based होंगे वो basically बिटा आपके based होंगे discount पर किस पर based होंगे बिटा discount पर based होंगे आज के पूरे के पूरे question ठीक है ना discount पर based होंगे ठीक है तो सभी लोग जुड़ जाईए साथ में आपको अच्छा लगेगा और प्लीज एक बार सभी लोग वीडियो को share कर दो बिटा अब discount की बात हो रही है तो discount की अगर हम लोग बा अगया ठीक है ना बिटा तो जल्दी से सभी लोग comment करके बता दीजे इसका answer क्या हो जाएगा तो देखे अगर question की बात करीजाए तो MRP आपका दिया गया है अंकित मूली यानि की बिटा आपका 150 इस पर 20% का discount है तो 20% का जब discount हो जाएगा तो कितना बचेगा आपका असी बचेगा असी बचेगा असी बटे 100 जीरो से जीरो जीरो से जीरो आपका कितना आ गया ये ये आ गया 158 120 रूपीज क्या हो जाएगा बिटा आंसर अब देखो इसी को लोग formula का नाम दे देते हैं क्या formula का नाम दे देते हैं कि SP बराबर SP बराबर MRP into 100 minus discount upon 100 sorry हाँ जी upon 100 ठीक है अब आपको ये formula का नाम दे दिया गया यारे formula कुछ नहीं होता बच्चा मैं आपसे फिर कहूँ ठीक है formula और trick कुछ नहीं है सीधा सा concept है 150 रुपए की बस्ती 20% छूट दे दी कि कितना बचा आपका 80% बचा तो into 80 divided by 100 आपका आंसर कितना आगया 120 आगया ठीक है अगला question है आप सभी के सामने सभी लोग इस question का आंसर बताएगा कि एक प्यानों का अंकित मूल्य कितना है 15,000 रुपए था उसे बेचते समय उस पर 20 10% तथा 10% की 3 क्रमिक छूटें दी गए थी तदानुसार उसका बिक्री मूल्य कितना था बिटा आप से ये कहा गया है जल्दी से सभी लोग आंसर बताएगा क्या हो जाएगा ठीक है जल्दी से सभी लोग बिटा इसका आंसर बताएगा क्या हो जाएगा ठीक है तो अगर बात करूं मैं, क्या हो जाएगा इस question का answer तो कह रहा है, कि 15,000 रुपए आपका क्या हैं, कित मूल लिया, ठीक है भाई, अच्छी बात है, और सभी लोग comment first करो, उस पर 20%, 10% तथा 10% की 3 क्रमी छूटें दी गई, तो 20 की छूट दी गई, मतलब कितना बचा आपका, 80, बटे 100, अब क्या 10 की छूट दी गई, तो कितना बचा बचा आपका, 90, बटे 100, फिर 10 की छूट दे दी गई, कितना बचा आपका, 90, बटे 100, 00, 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 आगे एक 0 चिपका देंगे, 97 बे 20 बिटा आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, बताईए बात क्लियर है सभी को, जल्दी से प्लीज सभी लोग कमेंट करके बताईए बिटा सभी को बात क्लियर है, सभी को इतना मुद्दा क्लियर है की नहीं है, फिर हम लोग आगे ब परते हैं फिर से समझा रहा हूं क्या समझने कोशिष करिएगा क्या हुआ बिटा आपका 15 रुपे वस्तु का क्या था कि क्या अब उस पर बात करी जाए 15 रुपे वस्तु का अमर्प प्र था उस पर 20 परसें चूड़ देगी तो बचा कितना अशी फिर से उस पर 10 की छूड़ देगी कितना बचा आपका 90 तो सॉल करने पर आपका कितना आ गया बास सतानबे बीस आपका आंसर आ गया बढ़ते हैं अगले कोश्चन पर आंसर देगा सबी लोग क्या हो जाएंगे ठीक है कह रहा है एक दुकानदार ठीक है बात की जा रही है तो क्या कह रहा है वो कि एक दुकानदार एक वस्तु का मूले 80 रुपए अंकित करता है तदा नुसार यदि वाह उसे प्रतेक 5% की दो क्रमिक छूटें दे कर बेचे तो उसका विक्रे मूले कितना होगा जल्दी से सभ आगे वरते हैं बच्चा ठीक है जल्दी से सभी लोग कमेंट करके बता दो फिर आगे वरते हैं ठीक है द्यान से देखिए क्या कहा रहा है एक दुकानदार एक दुकानदार एक वस्तु को मूले 80 रुपए अंकित करता है तदा नुजार यदिवा उसे प्रतेक 5% की छूट दो क्रमिक छूटे दे कर बेचे तो उसका विक्रे मूले कितना होगा आप से एक आगे जल्दी से सभी लोग कमेंट करके इसका आंसर बता दीजेगा बिट जल्दी से बता दीजे सभी लोग इसका आंसर क्या हो जाएगा ठीक है तो अगर मैं बात करूँ कह रहा है 80 रुपए अंकित करता है अच्छी बात है देखेगा 2-3 तरीके से इसको कर सकते हैं 0,08 रुपए उसने अंकित किया 5% की छूट दीगी तो 5% की जब छूट दी गई तो 5% की जब छूट दीगई तो कितना होगे आपका तो यह 4 की छूट से लिए जाएगी, कितना बचा आपका? यह बचा आपका 76 कितना बचा बचा आपका? यह बचा 76 अब 76 पर आपकी 5% की छूट जाएगी यहाँ पर एक shortcut समझेगा, कि जैसे 76 का बचा आपको 5% निकालना है तो 76 का आधा कितना होता है? आपका 38 होता है तो इसका 5% कितना हो जाएगा? 3.8 कितना बचेगा आपका? भाई, कितना बचेगा आपका? बताईए जरा एक बार सभी लोग या फिर आप इसको और थोड़ा सा easy way में कर सकते हैं आपकी कितने की छूट दी गई है? 5% की दो क्रमी छूटें दी गई है चले ठीक है, ऐसे ही करते हैं, यहीं सही है 80 पर क्या किया हम लोग ने? 5% की जब छूट दी गई तो आपका कितना बचा? सॉरी माइनस 5% तो 80 का 10% हो गया, 8 माइनस 4 गया, तो कितना बचा आपका? 76, ठीक है? अब हम लोग 76 का 5% फिर छूट दे देंगे एक बार तो 76 पर माइनस 5% होगा, तो देख लीजे, आपको मैं दिखा देता हूँ 76 इंटू 5 बटे आपका 100, ठीक है बटा? तो अब देखिए 5 अका 30 का 0, हांसिल 3, 5 सते 35, 35, 38, ठीक है? दस्वर लो यहाँ पर तो 3.8 मतलब क्या होगा था मैंने? जितना लिखा हो, उसका आधा कर दो वह आपका क्या हो जाएगा? वही हो जाएगा आपका क्या बोलते हैं? वही हो जाएगा 5%, ठीक है? अब बात करी जा रही है तो उसका विक्रह मुले कितना होगा? तो 76 में 3.8 माइनस करो, तो कितना बचेगा आपका? 72.2 is your right answer, ठीक है? पता है? रिकॉर्डिंग क्लास में पढ़ाने में मुझे भी मजा नहीं आता, लेकिन बिटा जहाँ पर हो थोड़ा सा इंटरनेट इशू है वहाँ पर, इस वज़े से ये प्रॉब्लम आप सभी को फेस करनी पड़े तो I am sorry to allow of you, एक दो दिन में ये प्रॉब्लम बिल्कुल सही हो चाहेगी, ठीक? अगला क्वेश्यन है, कि एक 1200 रुपें कित मूले वाली, एक कुरसी, 25% तथा 10% के दो अनु क्या है, एक 12,000 रुपें अंकित मूले वाली एक कुरसी, 25% तथा 10% के अनुक्रमिक बट्टों पर उपलब्द है, उस कुरसी का विक्रे मूले कितना है, आप से ये पूछा गया है, जल्दी से सभी लोग आंसर करके बता दीजिए, देखे, चीज़ें आप लोगों के solve करने के उपर है, एक ही चीज़ के आपके पास कई तरीके होते हैं, एक ही चीज़ के आपके पास कितने तरीके होते हैं, कई तरीके होते हैं, समझाता हूँ, देखेगा कैसे, अंकित मूले हो गया आपका, 12,100 रुपेर, ठीक है, पहले अगर मैं basic method से करूँ तो 25% की जगे छूट हो गई, तो बचा कितना आपका, 75%, 75 बटे 100, into 10% की छूट हो गई, यानि कि आपका 90 बटे 100, ठीक है, इसको solve करेंगे तो कितना आ जाएगा, 25, 3, 75, 25, चको 100 हो गया, 00 से आपका 00 कट गया, 4, 95, 4, 3, 12 हो गया, 3, 2, 9, 9, 81, 810 रुप दी गई है, 25% बड़ाबर दे की गाद्यान से, 25% बड़ाबर बिटा आपका क्या होता है, 25% होता है आपका 1 बटे 4, 10% क्या होता है बिटा आपका, ये होता है 1 बटे 10, 4 पर 1 की छूट दी की कितना बचा बिटा आपका, 4 पर 1 की छूट दी की 3 बचा, 10 पर 1 की छूट दी क कितना बचा बचा आपका 10 पर एक की छूट देगी बचा आपका 9 ठीक है 10 चको कितना हो गया आपका 40 9 तेही 27 ठीक है अब आपको ये दिया गया था 1200 रुपए यानि कि 40 की value बटा कितनी हो गई आपकी 1200 रुपए हो गई कितने गुणा है ये है आपका 30 गुणा तो ये भी क्या कर दो आप 30 गुणा कर दो तो 27 ठीक एक यासी 810 ये भी आपका क्या होगा आंसर हो गया अब बात यही नहीं गतम होती और भी तरीका आप यूज़ कर सकते बटा ये तरीका नंबर कितना होगे आपका 3 होगा बिटा तरीका नंबर 3 आपका क्या कर सकते हो 1200 लिखा आपने उसमें 25% का discount minus का 25% तो 25% discount मनलब कितना होगे आपका 300 रुपए ठीक है तो कितना बचा बिटा आपका ये बचा आपका 900 ठीक है अब कह रहा है 10% की चूट इसमें 10% की चूट 90 minus कर दो कितना बचा बिटा आपका 810 रुपए ये भी आपका क्या आजाएगा आंसर आजाएगा तो सवाल एक होता है उसके करने के कई तरीके होता है जो आप पहले जो देखें कोई भी easy cut in कुछ नहीं है जो आपको सबसे पहले आदा आजाए वो आपके लिए क्या है जो तरीका आपको सबसे पहले अवेल हो जाए, सबसे पहले आद आ जाए, वही तरीका आपको एक्जाम में follow करना है, ठीक है, तो इसके लिए आप help क्या कर सकते हो बच्चे, कि जो तरीका आपको easy लगे, उसी तरीके का क्या करो, उसी तरीके की आप लोग प्रैक्टिस करो, तो जब प्रैक्टिस करोगे, तो वही तरीका आपको सबसे पहले आद आएगा, बस एक यह logic है, ठीक है, नहीं तो तरीका कोई भी cutting circle नहीं है, बस speed matter करती है, ठीक है न, speed matter करती है, यह समझेगा आप लोग हमेशा, ठीक है, आज भी गाउं में पढ़ने वाले लड़के, आ अपने लक्ष को देख कर, समझ रहे हो न, उनको यह नहीं पता, उनको shortcut नहीं पता कि shortcut क्या होता है, उनको यह पता है, उनको और उनका लच्छ क्या है, बात समझ रहे हो आप लोग, तो उसी तरह, shortcut, shortcut, कुछ नहीं है, मुहमाया है यह सब, ठीक है, लच्छ पर आप लोग देहान दीजिए हमें शाटी के बिटा चलो आगे बढ़ते हैं लोग आंसर बताएगा प्लीज इस कोईशन का आंसर बताएगा जल्दी से बता दीजे वहीं सब लोग कह रहा है एक दुकान में एक घड़ी पर 825 रुपए कीमत की पर्ची लगी थी वही विक्रेता ने अंकित कीमत पर 20% की क्या कर दी छूट दे दी वही अच्छी बात है यदि विक्री पर उसे 10% लाब हुआ हो तो क्रेम मूल लिक्या था आपसे ये कहा गया है जल्दी से सभी लोग इसका आंसर बता दीजे क्या हो जाएगा ठीक है जल्दी से सभी लोग बिटा इसका आंसर बता दो क्या हो जाएगा ठीक है फिर आगे बढ़ते हैं देखें, बात करते हैं, लोग, तीन चीजे होती है, सबसे पहले मैं बेसिक कंसेप्स सिखाऊँगा, फिर आपको शॉटकट भी सिखा दूँगा, तीन चीजे होती है, हमेशा याद रखेगा, क्या-क्या होता है बटा, ये इक होता है आपका MRP, दूसरा होता है बटा, आपका SP, और तीसरा होता है आपका CP, ध्यान लखेगा इस चीज़को, ठीक है, बीस परसेंट की क्या है आपकी छूट दी गई है, बीस परसेंट, एक बटे पांच, पांच पर आपकी एक छूट दे दी गई, कितने की वस्तु बेची गी भाई, चार क 10% का लाब हुआ, 10% की वैल्यू बेटा, क्या होती आपकी एक बटे 10, ठीक है, तो 10 की वस्तु थी, उस पर एक का लाब हो गया, यानि की कितने की बेची की, 11 की, multiply करा हो आप, 11, 55 हो गया बेटा आपका, 11, 44 हो गया, और 11, 10 दहम, 10, 40 हो गया, ठीक है, बात क्लियर हो गई आप से कहा गया, यदि, सॉरी, आपको कहा गया कि, एक घड़ी पर 825 रुपे की परची लगी थी, यानि कि उसका MRP कितना था, 825 था, यानि कि बेटा, 55 की वैल्यू आपको दे दी गई है, कितनी, 825 रुपे, 11, 55, 11, 77 और 11, 55, 5 से फिर कट कर तो कितना आजाएगा, आपका एक की वैल्यू आगी 15, कोश्यन में क्या पूछा गया, विक्रेमूल क्या है, क्रेमूल आपका कितना है बेटा, 40 है, कितना है, 40 है, तो एक की वैल्यू अगर आपकी 15 है, तो 40 की वैल्यू बेटा, आपकी क्या हो जाएगी, 15 चको 60, यानि कि 600 रुपे आपका आंसर आजाए ये हो गया आपका process, concept, concept क्या हुआ, MRP है, MRP पर जब छूट मिलेगी, छूट मिलने के बाद जो बस तो बेची जाएगी, वो क्या होगा, उसका SP होगा, और जो lab होता है, वो भी बेटा किस पर मिलता है, वो भी आपका SP पर मिलता है, ठीक है, अब आपसे क्या कहा गया, कि आपकी 825 होगे, एक की वैल्यू आपकी बिटा 15 आगी, पूछा गया, यादी बिक्री पर उसे 10% का लाब हुआ हो, तो क्रेमूली क्या है, तो 40 की वैल्यू आपकी कितनी आजेगी, 600 आजेगी, बताएगे, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, जल्दी से बताएगा, सब लोग क् इसका मैं शॉट्कट भी बता दूँगा, ठीक है, इसका मैं आप लोगों को क्या बता दूँगा, शॉट्कट भी बता दूँगा, तो अब देखिए, क्या करते हैं लोग, इसका शॉट्कट देख लीजेगा, इसके अगर शॉट्कट की बात करेज़े, तो इसका शॉट्कट क्या हो जाएगा, आपका, CP is equal to MRP into 100 minus का discount upon 100 plus का profit, ठीक है, तो MRP क्या होगे बता, आपका 825 into 100 minus discount, यानि कि बता, आपकी क्या बात करी जा रही है, 100 में से 20 की discount होगे, तो 80 divided by 110, 0 से आपका 0 चला गया, cut करते हैं हम लोग, 1177, 1155 into 8, multiply करेंगे, तो 845, 0 हांसिल 4, 854, 60, जानि कि आपका अंसर कितना अगया है, बेटा, 600 रुपए आपका अंसर हो गया, अगले question का सभी लोग answer बताएगा, क्या हो जाएगा, ठीक है, अगले question का सभी लोग answer बताएगा, बच्चे, क्या हो जाएगा, ठीक, फिर आगे बढ़ता हम लोग, सेम टाइप का question है, अगर इसको पहले मैं concept से सिखाऊंगा, फिर इसको मैं shortcut तो आप लोगों को बता ही दिया है, देखें, concept है आपका MRP होती है, भई MRP हो गई, अच्छी बात हो गई, MRP हो गई, MRP के बाद बिटा, आपका क्या बचा, MRP के बाद आपका बचा, SP और फिर बचा आपका CP, बात clear है, मुद्दा clear है सभी को बिटा, ठीक है, MRP के बाद आपका क्या बचा, SP बचा और क्या बचा, CP बचा आपका अब कह रहा है, 10% की छूट दी गई, 10% का मतलब 10 पर 1 की छूट दे दी गई, कितना बचा आपका 9 बचा 20% का लाब या निकी, 5 पर 1 का लाब हो गया बचा, 6 हो गया आपका, ठीक है यह हो गया आपका 60, यह हो गया बचा आपका 54, और यह हो गया बचा आपका कितना, 45, ठीक है बताओ इतनी बात क्लियर है, देखो 10% छूट, मतलब 1 बचे 10, 10 पर 1 की छूट यानि कि 9 20% लाप यानि कि 5 पर एक का लाप यानि कि 6 आपका बात क्लियर है तो अब देखिए आप से क्या कहा गया कि यदि अंकित मुले 500 हो यानि कि 60 की value बेट आपके कितनी दी गई है 500 ठीक है 0 से आप 0 कट कर दोगे 3 की value बेट आपके कितनी आजएगी 25 आजएगी आपको 45 की value निकालनी है तो इसमें 15 का गुणा करोगे आप 15 तहीं 45 हो जाएगा आपका इसमें भी आप बेटा 15 का multiply करोगे 15, 75 का 5, 6, 7, 15, 30, 37 375 रुपए आपका answer यहां से आजएगा ठीक है लेकिन अब इसी के साथ अगर वो आला formula या trick के देख लो trick होती कुछ नहीं है मैं पहले ही बता रहा हूँ CP बराबर आपका क्या MRP multiply कर देते हैं सीधा MRP कितना है आपका 500 रुपए into 100 minus discount यानि की बेटा कितना बचा आपका 90 divide by 100 plus profit हो गया आपका कितना हो गया divide by 100 plus profit हाँ जी 100 plus profit कितने का तब 20% का यानि की आपका 120 बात क्लियर है 0 से 0 गया 3 तिका 9 3 चको 12 हो गया बटा आपका ठीक है इसको मैं कट करूँगा 125 हो जाएगा multiply करेंगे तो कितना आजाएगा 375 is your right answer clear हो गया सभी को जल्दी से बताईगा सभी को clear हो गया बटा फिर आगे बढ़ते हम लोग 375 आपका क्या हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अगले question का आंसर बताईगा सभी लोग क्या होगा सभी लोग अगले question का आंसर बताईगा क्या हो जाएगा बिटा ठीक है फिर आगे बढ़ते हम लोग जल्दी से बताएगा सबी लोग क्या हो जाएगा देखो अब यहाँ पर कर आप कुछ भी सकते हो 20% देखे 2-3 दरीके बता देता हूँ 20% मतलब 5 पर 1 का डिसकाउंट यानि की बिटा 4 हो गया 10 पर 1 का डिसकाउंट यानि की आपका 9 हो गया फिर 10 पर 1 का डिसकाउंट यानि की 9 हो गया ठीक है आप इसको कट भी कर सकते हो दो दुनी चार, दो पंची दस हो गया, फिर मैं दो से कट कर दूँगा, यह आपका पांच हो जाएगा, ठीक है, पचाम 25 पंचे 125 और 99 81 हो गया आपका, बात क्लियर है, 125 की वैल्यू बिटा आपको दीगी है, 6480 के, 81 की वैल्यू आपसे पूछेगी, देखे, 125 बराबर आपक से कट किया जाए, पांच से ही कट करते हैं, 25 हो गया आपका यह, ठीक है, 25 हो गया, इधर भी कट करते हैं हम लोग, 5, 95 बचा 1, 5, 2, 10, बचा 4, 5, 95, 45, 5, 30, बात क्लियर होगी सभी को, अब आपसे किस की वैल्यू पूछेगी है बटा, 81 की वैल्यू आपको निकाल नहीं है, ठीक है, 81 की वैल्यू निकाल नहीं, कहां पर कहीं पर कुछ घरवर तो नहीं हो गया यार, एक न टुक जाएगा, देख लेना दो जरा, ओ, ओ, सॉरी, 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 देखेगा, आपको यह दिया गया है कि इतने की वस तु बेची गी है बेटा, यानि कि 81 की वैल्यू आप को दी गई है, 6480, ठीक है, आप से 125 की वैल्यू पूछी गई है, ठीक है, 125 की वैल्यू आप से पूछी गई है बाई, 125 की वैल्यू जब आप से पूछी गई है, तो आपका क्या हो जाएगा, 99, 81 होगी आपका, 9, इधर पहाड़ा पढ़ते हैं हम लोग, कितना हो जाएगा, टेबल पढ़ते हैं तो नो चाग चाओन, नो सते तिरसट, नो दुनी, अठारा, जीरो, फिर एक की वैल्यू आपकी कितनी आगी, बिटा, आसी आगी, अब आपको एक सो पच्छीस की वैल्यू निकालनी, तो अट पंचालिस का जीरो, हासिल चार आदू, सोला, चार बीस का जीरो, हासिल दो, आठ एक नम, आठ दो, दस, आपका आंसर कितना आ जाएगा, बिटा, दस हजार आपका आंसर हो जाएगा, प्लीस, जल्दी से करिए, फिर मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, ठीक है, ठीक है, फिर मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, ठीक है, तेक जैसे ये हो गया मुद्दा, क्यलकुलेशन का, अब आप क्या कर सकते हो, दूसरा तरीका आप ना सकते हो, कि आपको माल लेते हैं, आपकी ये जो है, कोशन माक आपके क्या था, अंकित मूले था, इंटू, 20% छूट दी की बचा कितना आपका 80 बटे 100, 10% छूट दी की ब बराबर कितने के है, बराबर है आपका 6, 4, 8, 0 के ठीक है, 9 से मैंने कट किया, 9, 7, 3, 9, 2, 18, ये आपका 0 हो गया, 9, 9, 9, 9, 8, 72 हो गया, 8 से 8 कट कर दिया, कोशन माक की वैल्यू कितनी आगी बच्चे आपकी, 1, 0, 0, 0, 0, 0, आपका अंसर कितना आ गया भाई, 10,000 रुपे ब क्लियर हो गई होंगी, I think, है ना, चली आगे बरता हम लो, ठीक है, अगले कोशन का आंसर बताएगा, प्लीज, कह रहा है, एक वस्तुकी खड़ी दी गई कीमत पर 25 परसंट लाब के साथ उसे 8, 750 रुपे में बेचा गया, अंकित मूले पर उसे 30 परसंट छूट मिली, अंकित मूले क्या था, आपसे ये पूचा गया बटा, जल्दी से बताना प्लीज, ठीक है, जल्दी से बताएगा प्लीज, सेम प्रॉसेस हम लोग कर सकते हैं, यानि कि देखे, MRP हो गया आपका, SP हो गया बेटा आपका, और आपका क्या हो गया, CP, 25% का लाब, यानि कि 4 पर एक का लाब कितना हो गया, आपका 5, 30% छूट मिली, यानि कि 10 पर आपको 30 की छूट मिल गया, यानि कि 7 की आपने बेची मल्टिपलाई कराते हैं, ये आपका 50 हो जाएगा, ये आपका 35 हो जाएगा और ये आपका 28 हो जाएगा, ठीक है, अब आपसे क्या कह रहा है 8, 7, 5, 0 में वस्तु को क्या किया गया है बेंचा गया है यानि कि आपसे SP इसबार दे दिया गया 35 की value बेटा दे दी गई आपको 8, 7, 5, 0 के ठीक है तो आपको 5 की value कितनी हो जाएगी देखे 5 की value कितनी हो जाएगी पांच की value हो जाएगी 735 होगी इदर अब 797 बचा 1 724, 735 0 होगी आपका ठीक एक की value आगी बिटा आपकी 250 ठीक है अब आपसे कह रहा है अंकित मुल्ली कितना था अंकित मुल्ली की बात अगर हम लोग करें एकना टुक एगा 5 दुनी 10 एकना टुक जाएगा एक मिनट बस हाँ ठीक है भाई option शायद गलत है क्या एकना चेक कर लेते हैं हम लोग 35, 575 595 बचा एक इदर यह हो गया 17 5 7 दुनी 14, बचा तीन 7 पना 35, 0 हो गया फिर 5 दुनी 10 पचम 25, एक की value आपकी 20 हो आगी अब आपसे पूछा गया अंकित मूले मतलब बटा आपसे पूछा गया क्या 50 की value 50 की value कितनी आजाएगी भई 25, 5125 ठीक है 0, 0 12,500 बटा आपका आंसर आएगा ठीक है आंसर कितना आएगा बच्चे आपका 12,500 आपका बिल्कुल सही जवाब आएगा अगले question का आंसर बताएगा सभी लोग सभी लोग बटा जल्दी से अगले question का आंसर बताना क्या हो जाएगा ठीक है अब देखें जैसे हम लोगों ने last time एक चीज़ सी की थी कि cp बराबर mrp into 100 minus discount upon 100 plus profit था तो इसमें हम लोग value रख सकते हैं देखें कैसे cp हमें अंकित मूल पूछा गया यानि के mrp आपसे पूछा गया है cp बिटा आपका कितना है 900 है into mrp sorry बराबर आपका क्या हो जाएगा mrp हो जाएगा into 100 minus discount 10% की चूट है यानि की 90 upon आपका 125 ठीक है बात clear होगी सभी को 9 से 9 कट गया आपका 0 से आपका 0 कट गया बात clear है उधर भेज़ दो 1250 आपका क्या आगया mrp आगया किस्सा खतम कहानी खतम बिटा ठीक है बताईए clear होगी की नहीं बात जल्दी से प्लीज सभी लोग कमेंट करके बताईगा clear होगी की नहीं होगी बात फिर आगे बढ़ता हम लोग ठीक है बिटा 1250 रुपए आपका mrp आ जाएगा यानि कित्मूल ले आ जाएगा ठीक है बढ़ते हैं आगे अगले कोशन का अंसर बताईगा प्रीज कर दाएगा बताईगा नहीं झाल झाल 25% आपका क्या है निस्चेत करता है वो अंकित मूल्य से अधीक है स्वरी तो CP अगर आपका 100% हो गया तो उसने MRP कितना अंकित किया 25% अधीक 125 अब इस पर वो अगर 10% की छूट देगा 10% का मदलब कितना होगे 12.5 12.5 जब इस से कम हो जाएगा तो कितना बचेगा 112.5 बचेगा अब 112.5 हंडेट से कितना अधिक है 12.5 अधिक है तो यही क्या होगा बिटा आपका यही आपका प्रॉफिट होगा बात खतम आपसे यही चीज़ पूचीगी है यानि कि आपका आंसर क्या हो जाएगा बी आपका आंसर हो जाएगा अगले लगर देवर थे प्लोक देखें एक व्यापारी वस्तुओं पर क्रेम उले से 40% यानि कि 100% था उसने 40% क्या किया अधिक लिया यानि कि 140 हो गया 20% छूट देदी 20% छूट मतलब आपका 14 दुनी 28 छूट मिल गई यानि कि बचा आपका 112 100 की वस्तु 112 की बेच रहो कितना प्रॉफिट हो रहा है आपका 12% का बात खतम भई पैसे हजम आपके बता दीजिए कैसे हैं आप लोग जल्दी से बताइए क्लियर हो गया बिठा फिर आगे बढ़ते हैं मुलोग ठीक है जल्दी से प्लीज कमेंट करके बताइए अगला कोशन है आप सभी के सामने आंसर बताइगा जल्दी से सभी लोग अगले कोशन का आंसर बताइगा बच्चे फिर आगे बढ़ते हम लोग ठीक है कह रहा है कि एक दुकानदार अपनी वस्तु को 44 प्रतिशत 44 परसेंट हानी पर बेचने का दावा करता है परन्तु 30 प्रतिशत वजन कम तौलता है वास्तविक हानी प्रतिशत ग्याद करें बटा जल्दी से बताएगा प्लीज कमेंट आप लोग ठीक है जल्दी से प्लीज समी लोग कमेंट करके बताएगा बिटा क्या हो जाएगा इस कांसा ठीक है फिर आगे बढ़ता हम लोग जल्दी से बताएगा सब लोग क्या हो जाएगा इसका अंसर देखे सीधा सा मुद्दा है एक एक दुकानदार अपनी वस्त को 44% ठानी पर बेचने का क्या करता है दावा करता है अच्छी बात है उसने क्या क्या 100% जैसे वस्तू थी तो उसको 44% लॉस यानि कि 56% पर वो बेच रहा था लेकिन उसने एक दिमाग लगाया कि वो तॉल के टाइम 30% कम वजन तॉलता है यानि कि सिर्फ 70% देता है बच्चा कितना देता है 70% देता है ठीक है बात क्लियर होगी अब आपसे पूछा क्या गया है वास्तविक हानी बताओ बास तभी हानि बताओ अब वो दोस्त पैसे इतने के ले रहा है और सामान इतना दे रहा है तो उसको कितने का नुकसान हो रहा है उसको नुकसान जो हो रहा है 14% का किसका 70 का 14 वटे 70 इंटू 100 कर देंगे हमारा आंसर कितना आ जाएगा बिटा sorry 14.75 यह हो गया 20 हमारा आंसर कितना आ जाएगा 20 परसेंट आपका सही जवाब होगा बताए क्लियर हो गई बात प्लीज कमेंट करके बताएगा सभी को बात क्लियर होगी बिटा फिर आगे बढ़ते हैं अगले कोशन का आंसर बताएगा प्लीज इस कोशन का आंसर तो आप लोग देखके ही बता दोगे इतना मुझे भरोसा है आप लोगों पर पता है इतना मुझे भरोसा है कि इस कोशन का आंसर आप लोग देखकर ही बता दोगे भाई आप लोग बिल्कुल सही बता रहो मुझे पूरी आशा है यार सच बता रहो मुझे भी डिकॉर्ड पढ़ाने में मज़ा नहीं आता लेकिन क्या करें कुछ कुछ मजबूरी तो रही होगी उनकी वरना किसी से बेवफाई अच्छी बात तो नहीं समझ रहे हैं मलब कुछ तो दिक्कत होगी दो दोस्त है न कह रहा है अंकित मूल्य पर 10% की कटोती कर देने के बाद भी 8% का लावर्जित करता है सीधा आपको पता है option पर जाकर भी आप कर सकते हो कि अगर 120% है बिटा तो उस पर आप क्या करोगे 10% अगर discount देते हो तो कितना कम हो रहा है आपका 12 यानि कि बचा आपका कितना 108 100 की बस तो 108 पर बेचो कि कितना profit हो रहा है बिटा आपका 8% आपका profit हो रहा है आगे बात समझें सभी को this is your right answer अगले question का answer बताएगा सभी लोग same question है sorry अगले question का सभी लोग answer बताएगा ठीक है same type का question है option से भी आप कर सकते बटा देखें बिल्कुल जब आप इसके option चे करोगे 30% जाओगे यानि कि अगर मैंने 130 रखा तो इसका मैंने कितना छूट दिया भाई 10% तो 10% का मतलब 17 की छूट देथी बच्चे तो कितना बचा आपका 10% छूट होगी कितनी आपकी 13 यानि कि माइनस हुआ तो कितना बचा बचा आपका 117 की वस्तु को आप कितने की बेच रहा हूँ 117 की कितने का लॉब भर रहा है आपका 17% का बात खतम पैसे हजम कल हम लोग क्या पढ़ेंगे एक चीज़ याद रखना कल हम लोग इसके आगे कुछ नया टॉपिक पढ़ेंगे बहुत दिनों से नहीं पढ़ा जो हम लोगों का टॉपिक है टाइम एंड वर्क प्लीज जुडिए गा साथ में ठीक है थोड़ा से हम लोग को सिंप्प करेंगे यहां पर किसको किसको सिंपल इंटर्स कंपॉण इंटर्स को सिंप करेंगे टाइम और वर्क के साथ हम लोग झुलेंगे ठीक है इस कुछिशन का अंसर बताएगा प्लीज कह रहा है राम ने अपनी वस्तुएं बेचने के लिए 30% की दो क्रमिक छूटों की गोसला की खुल मिलाकर प्रभावी छूट कितनी है तो बिटिया देखिए आप लोग 100% है 30% की पहली छूट दी गई कितना हो जाएगा बच्चे आपका बच्चेगा सो में 30 चला गए कितना बच्चा 70 फिर 30% की जब छूट दीगी तो 70-30 कितना हो गया 21 हो गया सॉरी 70 का 30% कितना हो गया साथ ने 21 हो गया बटा ठीक है तो कितने की छूट मिल लगी है 30% प्लस 21% यानि की 51% की बटा आपको छूट मिल लगी बताइए क्लियर है सभी को प्लीज कमेंट करके दोस्त बताइएगा क्लियर है सभी को क्या चलिया देखिए ये कोश्चन हो गया एक कि किसी वस्त को बेचने पर 25 परसें तदा 5 परसेंट की 2 क्रमिक छूट एक अकेली छूट के बराबर होगी, एक पहला question बिटा आपका ये हो गया, ठीक है, एक दूसरा question बिटा आपका ये हो गया, ये वाला question भी आपका क्या होगे, hw, ठीक है, और ये वाला question बिटा क्या होगे, आपका hw हो गया, ठीक है, एक चीज आप सभी से request है, कि जितना बरोसा आप लोगों ने दिखाया है तो प्लीज इतना ही प्यार दिखाया है रो दोस्त ठीक है ना बस एक दो दिन में चीज़ें बिलकुल सही हो जाएंगी ठीक है आपकी क्लास रेगुलर बेसिस पर होने लगेगी ठीक है प्लीज सपोर्ट थैंक यू गाईज आप लोगों के सपोर्ट की ज़गा ठीक है तो आज के सेशन हम लोग स्टूडेंट यहीं पर एंड करते हैं प्लीज जाने से पहले सभी लोग इस वीडियो को शेयर कर देना और कोशिश रहेगी एक दो दिन में आपका ये जो सेशन है लाइव स्टार्ट हो जाए ठीक है ना थोड़ा सा इशू चल रहा है प् मेरी फैमिली का भी ख्याल रखे तो आज के लिए इतना है प्लीज सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर देना जितने पर साथी पहली बार जुड़े सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा तो बाई हैव गुड डे थैंक यू जैहिन धन्यवाद भारत मात की जैहिन थैंक यू गाइज